हेलो दोस्तों, जय महाकाल। मैं आपका दोस्त चंद्रशेखर शून्य to infinity चैनल में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाएं, जिससे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों आज मैं लेकर आया हूं patwar, VDO, high court, vanpal, vanrakshak, patwari, इन सभी के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन। दोस्तों इनसे बाहर नहीं जाएंगे और हम इन क्वेश्चनों से ही उसके बारे में बेसिक नॉलेज मैं आपको दे दूंगा, उनसे बाहर आपको क्वेश्चन नहीं जाएगा। तो इन क्वेश्चनों को दोस्तों कंटेस्ट कर लेना, फिर आपके अगर एग्जाम में अगर क्वेश्चन वही क्वेश्चन आ जाए तो आप उस क्वेश्चन को बोल सकते हो कौन हो तुम। तो दोस्तों आज हम शुरू करते हैं अपना पहला क्वेश्चन। 1642 से 1644 मतीरे की राड़ किसके मध्य हुई, आपको यही बताना है, ठीक है। तो आपको बताना है नागौर के शासक अमर सिंह और राव कर्ण सिंह के मध्य हुआ, राव कर्ण सिंह और राय सिंह के मध्य हुआ, राव कर्ण सिंह अजयराज के मध्य और अजयराज और अर्णोराज के मध्य हुआ। तो इनमें से बताना है राइट आंसर। तो आपको मैं दोस्तों बता देता हूँ कि अगर आपको इसका राइट आंसर पता हो तो ए आंसर है इसका, नागौर के शासक अमर सिंह और राव कर्ण सिंह के मध्य। तो मैं आपको कर्ण सिंह का बारे में बताता हूँ कि कर्ण सिंह का शासनकाल दोस्तों अगर पूछे तो 1631 से था। कब था? 1631 से 1668 ईस्वी तक इसका शासनकाल रहा, याद रखना, ठीक है। फिर इसके बारे में महत्वपूर्ण सूचना और तो इम्पोर्टेंट ये है कि मुगल उत्तराधिकारी जो युद्ध के समस्त कर्ण सिंह तटस्थ रहा, ठीक है, जो मतीरे की राड़ है उसके बारे में है ये, ठीक है। अब आगे चलते हैं, हम दूसरा क्वेश्चन लेते हैं कि दूसरा क्वेश्चन है अपने पास कि शाकंभरी के चौहान वंश के बारे में सत्य कथन के बारे में आपको बताना है कि शाकंभरी के चौहान में असत्य कथन क्या है। तो आपको याद करना है डॉक्टर गौरी चंक गौरी शंकर हीराचंद ओझा के विचार से यह सूर्यवंशी क्षत्रिय थे, क्या सही है ये? डॉक्टर दशरथ शर्मा चौहान की उत्पत्ति चौहानों की उत्पत्ति ब्राह्मण वंश से मानते थे। शिलालेख के अनुसार सांबल जी के प्रवर्तक वासुदेव चौहान थे। तो दोस्तों इनके सभी ही आंसर बिल्कुल राइट है, ठीक है, याद रखना कि इसके सभी आंसर राइट हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, सत्य कथन का इसमें भी चुनाव करना है आपको दोस्तों कि सत्य कथन में आपको बताना है, आपके पास चार ऑप्शन है, एक मिनट, हाँ अब देखिए भट्ट भट्ट के ग्रंथ सुख सप्तति, ये दोस्तों यहाँ गड़बड़ है, ये यहाँ भटके नहीं होगा, क्या होगा यहाँ पे भटके नहीं होगा दोस्तों, याद रखना, ये थोड़ा मिस्टेक है यहाँ पे कि भटके गलत है, यहाँ पे चिंतामणि भट्ट होना चाहिए, क्या होना चाहिए? चिंतामणि भट्ट ग्रंथ सूक्त सप्तति में कर्ण सिंह को जालंधर बादशाह कहा गया, राइट आंसर है यहाँ पे। तो ये आपको बताना है चिंतामणि भट्ट, याद रखना, यहाँ स्टार्टिंग में है चिंतामणि भट्ट द्वारा है ये चिंतामणि भट्ट।
ग्रंथ सुख सप्तति में कर्ण सिंह को जालंधर बादशाह कहा गया, बिल्कुल राइट आंसर है दोस्तों। चिंतामणि भट्ट के ग्रंथ जो सुख सप्तति थी उसमें कर्ण सिंह को क्या कहा गया? जालंधर बादशाह कहा गया था। कर्ण सिंह ने साहित्य कल्पद्रुम और उसके दरबारी विद्वान गंगानंद मैथिल ने कर्णभूषण और काव्य डाकिनी नामक ग्रंथ लिखे, क्या यह सही है? दूसरा, तीसरा है गुज्जर प्रतिहारों के सामंत थे। इनमें राइट आंसर बताना है आपको कि सत्य कथन इनमें से कौन सा है। तो पहला दोस्तों याद रखना, चिंतामणि की सूक्त सप्तति में कर्ण सिंह को जालंधर बादशाह कहा गया, बिल्कुल सही आंसर है। कर्ण सिंह ने साहित्य कल्पद्रुम और उसके दरबारी विद्वान गंगानगर गंगानंद मैथिल ने कर्णभूषण और काव्य डाकिनी नामक ग्रंथ लिखे, ये भी बिल्कुल सही है। गुज्जर प्रतिहारों के सामंत थे, ये भी बिल्कुल सही है। गुज्जर प्रतिहारों के सामंत थे दोस्तों, याद रखना। प्रारंभ में चौहान जो वंश थे, चौहान गुज्जर प्रतिहारों के सामंत थे, याद रखना। जो आपको मैं बता देता हूँ, चौहान गुज्जर प्रतिहारों के सामंत हुआ करते थे, बिल्कुल सही है ये भी। अब आपको गलत कथन का चुनाव कीजिए, गलत कथन बताना है आपको। पृथ्वीराज विजय नामक ग्रंथ में गोविंद तृतीय की उपाधि वेरीघट या शत्रु संहार मिलती है। फरिश्ता के अनुसार गोविंद तृतीय ने गजनी के शासन को मारवाड़ में आगे बढ़ने से रोका था। अजमेर नगर अर्णोराज ने बसाया था। इसका राइट आंसर बताना है आपको कि इसमें राइट आंसर क्या होगा, ए बी होगा या इनमें से आपको बताना है कि कौन सा होगा। गलत कथन कौन सा है? तो दोस्तों आपको मैं बता दूं कि पृथ्वीराज विजय नामक ग्रंथ गोविंद तृतीय की उपाधि वेरीघट में मिलती है, बिल्कुल सही बात है कि ये उपाधि उसमें मिलती है दोस्तों, ठीक है। फिर देखिए दूसरा, फरिश्ते के अनुसार गोविंद तृतीय की गजनी के शासन मारवाड़ में आगे आने से रोका था, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन आपको मैं बता दूं दोस्तों, अजमेर नगर की स्थापना किसने की थी ये आपको पता होना चाहिए। अजमेर नगर की स्थापना दोस्तों अजय राज के द्वारा की गई थी, अजय राज के द्वारा की गई थी, जिसे अजमेरू अजमेरू कहा जाता था। पहले क्या कहा जाता था? अजमेरू कहा जाता था अजमेर को। अब ये पूछे कब की गई थी, तो ये दोस्तों 1113 ईस्वी में की गई थी, ठीक है, अजमेर की स्थापना। ये इसका राइट आंसर है, गलत कथन है ये, ठीक है। अब असत्य कथन का आपको चुनाव करना है कि असत्य कथन इनमें से कौन सा है। आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें असत्य कथन बताना है आपको कि असत्य कथन कौन सा है। अजय राज का शासनकाल 1105 ईस्वी से 1133 ईस्वी तक रहा। अर्णोराज का शासनकाल 1135 से 1155 तक रहा। अर्णोराज ने तुर्कों एवं मालवा के शासन को परास्त किया। और नेक्स्ट है, अर्णोराज गुजरात के शासन कुमारपाल चालुक्य से विजय हुआ।
तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों, अजय राज का शासनकाल अभी मैंने बताया 1105 से 1133 ईस्वी तक रहा, ठीक है। फिर है अर्णोराज का शासनकाल दोस्तों 1135 से 1155 ईस्वी तक रहा। अर्णोराज ने तुर्कों एवं मालवा के शासन को परास्त किया, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन दोस्तों अर्णोराज गुजरात के शासन कुमारपाल चालुक्य से विजय नहीं हुआ, वह हार गया था, तो इसमें असत्य यह होगा, याद रखना दोस्तों। अजयराज के बारे में बताऊं दोस्तों, ये 1105 में शासन बना था, ठीक है, ये प्रतापी शासक माना जाता था। और दोस्तों इसने अजमेर बसाकर चांदी एवं तांबे के सिक्के भी चलाए थे, जिसे अजय प्रिय या दम्ब्र भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जो इसमें चांदी के सिक्के थे उनको अजय प्रिय कहते थे, तांबे के सिक्के दोस्तों दम्ब्र कहलाते थे, ठीक है, याद रखना इसे भी, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं आगे, सत्य कथन का चुनाव कीजिए। इनमें से आपको सत्य कथन बताना है कि इसमें राइट आंसर कौन सा है। अजमेर अजमेर में आना सागर झील एवं पुष्कर में वला वराह मंदिर का निर्माण अर्णोराज द्वारा करवाया गया। विग्रहराज ने तोमरों को पराजित कर दिल्ली पर अधिकार किया। विग्रहराज चतुर्थ दिल्ली पर अधिकार करने वाला पहला चौहान शासक था। तो इसमें सत्य कथन का चुनाव करना है कि सत्य कौन सा है। अजमेर में दोस्तों आपको पता है कि आना सागर झील और पुष्कर वराह मंदिर, इन दोनों का निर्माण दोस्तों अर्णोराज के द्वारा ही करवाया गया, बिल्कुल राइट आंसर है। और दोस्तों अर्णोराज के बारे में बता दूं कि अर्णोराज एक शैव था। क्या था? एक शैव धर्म से संबंधित रखता था, ठीक है, और अन्य धर्म से सहिष्णुता रखता था, अन्य धर्मों के प्रति उसका कोई भाव नहीं था, ठीक है। विग्रहराज ने तोमरों को पराजित किया और दिल्ली पर अधिकार किया, बिल्कुल सही बात है ये। और विग्रहराज चतुर्थ दिल्ली पर अधिकार करने वाला पहला चौहान शासक था, बिल्कुल सही बात है। तो इसमें तीनों ऑप्शन बिल्कुल सही है। चौथा क्वेश्चन है विग्रहराज चतुर्थ के बारे में सत्य कथन का चुनाव करना है अपन को कि विग्रहराज चतुर्थ सत्य क्या चीज है। जयानक भट्ट ने विग्रहराज चतुर्थ को कवि बांधव की उपाधि दी। विग्रहराज ने हरिकेली और उसके दरबारी विद्वान सोमदेव ने ललित विग्रहराज नाटक की रचना की। विग्रहराज चतुर्थ ने अजमेर में एक संस्कृत पाठशाला बनवाई। विग्रहराज ने बिसलपुर बसाकर उसमें बिसलपुर झील का निर्माण करवाया। तो आपको चारों ऑप्शन में बताना है। आपको सबसे पहले जो ऑप्शन है उसको सोचिए, दिमाग में वही लाइए कि आपको इसके बारे में क्या-क्या पता है। तो आपको सबसे पहले यही पता होगा कि दोस्तों विग्रहराज चतुर्थ ने अजमेर में एक संस्कृत पाठशाला बनवाई थी, पता है, जिसे तुड़वा कर जो कुतुबुद्दीन ऐबक था उसने एक मस्जिद का निर्माण करवाया जिसे ढाई दिन के झोपड़े के नाम से जानते हैं। ये भी इम्पोर्टेंट है, याद रखना दोस्तों इसे भी। फिर है नेक्स्ट इसके बारे में कि विग्रहराज ने, बिल्कुल सही बात है कि विग्रहराज ने बिसलपुर बसाकर उसमें बिसलपुर झील का निर्माण करवाया। तो इसमें देखिए सी और डी किसमें है।
इसमें सी और डी दोस्तों, इसमें भी सी और डी है और इसमें सी और डी है, तो ये तो दोनों कट गए, ठीक है, इसमें तो हो ही नहीं सकता। अब इन दोनों में से आपको बताना है, आप इन दोनों में से आपको क्या चूज़ करना है। तो देखिए दोस्तों, आपको ये भी पता है कि सोमदेव ने ललित विग्रहराज नाटक की रचना की और ये पता है कि विग्रहराज के हरिकेली और उसके दरबारी विद्वान थे, ये भी बिल्कुल सही है। जयानक भट्ट ने विग्रहराज चतुर्थ को कवि बांधव की उपाधि दी, ये भी बिल्कुल सही है। तो ए बी सी डी इसके चारों ही राइट आंसर है। तो आठवां क्वेश्चन अपने पास है कि दशरथ शर्मा के द्वारा, दशरथ शर्मा के द्वारा दोस्तों ये कथन कहा गया किसके बारे में है? कहा कि एक यह एक सेनाध्यक्ष भी था, उसके साथ साथ एक विजेता के रूप में भी था, साहित्य का संरक्षक भी था, अच्छा कवि था, सूझबूझ वाला निर्माता था। तो इसके दोस्तों इसके बारे में किसके बारे में कहा दशरथ शर्मा ने? अजयराज के बारे में, पृथ्वीराज तृतीय के बारे में, विग्रहराज चतुर्थ के बारे में और अर्णोराज के बारे में। तो इसमें राइट आंसर है दोस्तों विग्रहराज चतुर्थ के बारे में यह कथन कहे गए थे। फिर है दोस्तों असत्य कथन का आपको चुनाव करना है कि असत्य कथन इसमें कौन सा है। तो आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपको राइट आंसर का जवाब देना है, ठीक है। विग्रहराज चतुर्थ का शासनकाल ग्यारह सौ अट्ठावन से सोलह सौ तिरसठ ईस्वी तक रहा, ये सही है या गलत ये बताना है आपको। पृथ्वीराज तृतीय का शासनकाल ग्यारह सौ सत्तर से ग्यारह सौ बानवे ईस्वी तक रहा। अजय राज का शासनकाल ग्यारह सौ दस से ग्यारह सौ चालीस तक रहा। तो दोस्तों मैंने आपको अब देखो इसमें आपको अभी मैंने पढ़ा के आया था कि अजय राज का शासनकाल ग्यारह सौ दस से नहीं था, बल्कि आपको पता होना चाहिए कि अजय राज का शासनकाल दोस्तों ग्यारह सौ पाँच ईस्वी से ग्यारह सौ तैंतीस ईस्वी तक रहा था, ठीक है, ग्यारह सौ तैंतीस ईस्वी तक रहा था, ये याद रखना है आपको, ठीक है। और इसके बारे में और तो बाकी आपको याद करने हैं। विग्रहराज चतुर्थ का शासनकाल ग्यारह सौ अट्ठावन ईस्वी से ग्यारह सौ तिरसठ ईस्वी तक था। पृथ्वीराज तृतीय का शासनकाल ग्यारह सौ सत्तर से ग्यारह सौ बानवे ईस्वी तक रहा, क्योंकि ग्यारह सौ बानवे में दोस्तों इसका तीसरा युद्ध वो सॉरी दूसरा युद्ध हुआ था तराइन का, किसका, जो मोहम्मद गोरी और उसके मध्य हुआ था, जिसमें आपको पता है कि ग्यारह सौ बानवे में वो हार गया था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, पृथ्वीराज तृतीय के बारे में सत्य कथन के बारे में आपको बताना है कि इसमें असत्य कथन कौन सा है, सॉरी असत्य। ग्यारह सौ बयासी में शुरू इसने सल्तनत वो सतलज प्रदेश के बंडानकों को परास्त किया। सही बात है क्या है कि ग्यारह सौ बयासी में इसने शुरू में ही सतलज प्रदेश के जो बंडानक है उनको परास्त किया था। इसमें महोबा के चंदेल शासक को परास्त किया। तराइन के प्रथम युद्ध में ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में गोरी को परास्त किया, ये तो सभी को पता है। तराइन के द्वितीय युद्ध में ग्यारह सौ बानवे युद्ध में मोहम्मद गोरी को परास्त किया। ये बात सही है क्या? डी ऑप्शन आपको क्या नजर आ रहा है? तराइन के द्वितीय जो दूसरा युद्ध हुआ था उसमें ग्यारह सौ बानवे में युद्ध में मोहम्मद गोरी को परास्त किया था।
नहीं, इसमें खुद परास्त हुआ था, ठीक है, तो ये याद रखना। तो इसमें से गलत कथन का चुनाव करना है कि इसमें से कौन कौन से गलत है। चार ऑप्शन आपके पास है, ठीक है। ए बी सी डी तो हो ही नहीं सकता, ठीक है, क्योंकि ये तो बिल्कुल सही है। तराइन के प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में गोरी को उसने परास्त किया था। फिर इसमें सी सही है तो ये भी नहीं हो सकता क्योंकि इसमें सी नहीं है, ठीक है। अब आपके पास दो ऑप्शन है, डी और बी सी, तो आपको पता है सी तो है अपने पास। इसमें देखिए आपको अगर बी पता है तो राइट आंसर बता सकते हो। तो दोस्तों इसमें देखो ये भी राइट है, ठीक है, सी, इसमें दोनों साइड राइट है। अठारह सौ बयासी में सतलज प्रदेश के जो बंडानक थे उनको परास्त किया था और महोबा के चंदेल शासक को भी परास्त किया था, ये भी याद रखना है। तो ये दोनों ही सही है, बाकी अपने पास ओनली डी गलत है, तो डी आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज के अपने दस क्वेश्चन हो गए हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको ज़रूर देख लीजिएगा दोस्तों। एग्जाम में अगर क्वेश्चन आ जाए इनसे रिलेटेड तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है दोस्तों, सिर्फ क्वेश्चन को देखना है, उससे बात करनी है और बोलना है कौन हो तुम, ठीक है। तो आप इस क्वेश्चनों को सारों को सोल्व कर लेना दोस्तों, ठीक है। अब आज के लिए इतना ही, फिर लेके आएंगे दोस्तों। और अपने वाले जो वीडियो रहे हैं उनको ज़रूर देख लेना दोस्तों, Patwar के लिए बहुत उपयोगी है। जो प्रशासन से संबंधित थे, मुख्य सचिव के बारे में थे, उन सभी के मैं जिले कलेक्टर के बारे में थे, उनको भी देख लेना दोस्तों। वो सभी से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आएंगे आपको एग्जाम में। अगर लोकायुक्त का वीडियो दोस्तों आज मैं डाल दूंगा, उसको भी आपको क्लियर देखना है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद आप सभी का। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें। धन्यवाद आप सभी का।